आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ masala chai की रेसिपी। इसको बनाना बहुत आसान है और पीने में बहुत बढ़िया लगती है। सर्दी के मौसम में आप इस तरह से masala chai बनाएंगे तो गले में खराश, सर्दी जुकाम, बदन दर्द, थकान, सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि मैंने ये masala chai कैसे बनाया है तो ये वीडियो आप पूरा देखिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो बढ़िया कड़क masala chai बनाने के लिए मैंने यहाँ पे टू टीस्पून चाय की पत्ती लिया है। चाय की पत्ती आप कोई भी ले सकते हैं जो घर में यूज करते हैं, बस masala chai मत लीजिए क्योंकि मसाला हम ऊपर से डालेंगे। और टू टीस्पून चीनी है, चीनी की मात्रा भी आप अपने पसंद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक छोटा तेज़पत्ता है, तेज़पत्ता मैंने तोड़ के लिया है। यहाँ पे ध्यान रखना है कि कोई भी मसाला बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, सब एक बराबर लेंगे। अगर कोई मसाला ज़्यादा रहेगा तो दूसरे मसाले का टेस्ट फिर दब जाएगा। और दो छोटे साइज़ का अदरक का टुकड़ा है, छः से सात काली मिर्च का दाना है, एक हरी इलायची है और एक दालचीनी का टुकड़ा है, छोटा सा टुकड़ा है, और एक लौंग है और हाफ टी स्पून सौंठ पाउडर है। सौंठ पाउडर आप भी डालिएगा, इससे चाय का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और सर्दी में जो गले में खराश, बदन दर्द ये सब होता रहता है उसमें भी बहुत आराम मिलता है। इसके अलावा हम लेंगे पानी और दूध। पानी और दूध कप से नाप के लेंगे। तो सबसे पहले अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, इलायची को दरदरा कूट लेंगे। इस तरह से मैंने कूट लिया है तो इसको साइड में रख देंगे और एक चाय बनाने वाला बर्तन लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मिट्टी का कुल्हड़ लिया है, जो रियल वाला आता है वो है। इसको मैंने अच्छी तरीके से धुल लिया है। इसी से मैं चाय बनाऊंगी और इसी में चाय निकालूंगी भी। तो इसी कुल्हड़ से सवा कुल्हड़ पानी लेंगे, एक कुल्हड़ और ये थोड़ा सा और, और सवा कुल्हड़ दूध भी लेंगे। एक कुल्हड़ दूध हो गया और थोड़ा सा और। इतने दूध और पानी में दो कुल्हड़ चाय बनके तैयार होगी और बाकी जो दूध और पानी है सब जल जाएगा चाय बनाते समय। तो अब इसको गैस पे चढ़ा देंगे। गैस फ्लेम हाई कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो उबाल आने लगा है, चाय की पत्ती डाल देंगे, तेज पत्ता डाल देंगे और ये सौंठ पाउडर डाल देंगे। अब इसमें कुटा हुआ मसाला डाल देंगे। Gas flame medium to high के बीच में रखेंगे और दो मिनट तक इसको पकने देंगे। बीच बीच में चाय को इस तरह से पैन के साथ हिलाते रहेंगे। दुकान पे भी आप चाय बनते समय देखे होंगे तो दुकान वाले भी इसी तरह से करते हैं, चाय को ऐसे हिलाते रहते हैं पैन के साथ। इससे सारे मसाले का फ्लेवर चाय में अच्छी तरीके से आ जाता है। और एक कलछी लेंगे, कलछी में चाय करके इस तरह से ऊपर से डालेंगे। ये भी एक ट्रिक है चाय अच्छी बनाने का। तो ऐसे दो तीन बार कर देंगे। तो दो मिनट हो गया है चाय को पकते हुए। तो अब इसमें डालेंगे चीनी।
चीनी एकदम लास्ट में डालेंगे जब चाय गैस से उतारना होगा, क्योंकि चीनी को बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे। चीनी जितना ज़्यादा पकाएंगे उतना ही ज़्यादा नुकसान करती है, तो चीनी को बस घुलने तक ही पकाएंगे। चीनी घुल चुकी है, गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब चाय को कुल्हड़ में निकालेंगे। चाय की खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, मेरा पूरा घर महक रहा है, इतनी अच्छी खुशबू है और पीने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगी चाय। उतने दूध और पानी में पूरा दो कुल्हड़ चाय बनके तैयार हो गई है। बाकी का दूध और पानी सब भाप बनके उड़ गया है। इस सर्दी के मौसम में इस तरह से masala chai आप भी बनाइएगा, पीने में बहुत मज़ा आता है। चाय अगर मिट्टी के कुल्हड़ में हो तब तो मज़ा और दुगना हो जाता है। आपके पास अगर मिट्टी का कुल्हड़ नहीं है तो आप कप, ग्लास या आर्टिफिशियल जो कुल्हड़ आता है उसमें भी पी सकते हैं। इस तरह से चाय अगर आप रोज़ बना के पियेंगे तो गले में खराश, सर्दी जुकाम और थकान सब दूर भाग जाएगा। तो अगर आपको मेरी ये masala chai बनाने की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ like कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो subscribe करके बेल आइकन दबाकर ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thanks for watching, take care, bye bye.